तो पेश है आपकी आज की दर्द भरी रिक्वेस्ट,
मेरी जिंदगी से जाने का।
मेरी ज़िंदगी से जाने का kya loge tum. इस गाने के आते ही रिक्वेस्ट आनी शुरू हो गई है आपकी। वाकई गाना बहुत ही शानदार है। आखिर सुपरहिट जोड़ी रही है शुरू से इन तीनों की, जानी विद बी प्राक और साथ में अकी पाजी। तीनों ने मिलकर पहले भी फिलहाल एल्बम में धमाल मचाया था। वो गाने भी अगर आपने नहीं सीखे हैं तो वो भी आपको sikho saral पर मिल जाएंगे। तो आज हम सीखेंगे इन तीनों सुपरस्टार का एक और धमाका, kya loge tum. नमस्कार, मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं आपका फेवरेट चैनल sikho saral. चलिए तो शुरू करते हैं इस गाने को। इस गाने को हम सीखेंगे हायर ऑक्टेव के एफ नोट से। यहाँ से इस गाने की शुरुआत हम करेंगे। देखिए, वैसे शुरुआत जो होती है वो होती है इसकी म्यूजिक के साथ, मगर म्यूजिक को हम स्किप करेंगे क्योंकि गाना काफ़ी लंबा हो जाएगा, वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगा, आपको भी दिक्कत होगी। तो सीधा शुरुआत करते हैं गाने से। गाने की जैसे मैंने आपको बताया हायर ऑक्टेव के एफ नोट से स्टार्ट होगा, यहाँ से हम गाने को शुरू करेंगे। चलिए, तो गाने की जो पहली लाइन है वो है अरे दौलत या शोहरत दुआ लोगे तुम। तो पहले मैं आपको प्ले करके दिखा रहा हूँ, फिर आपको लाइन को धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप नोटेशन के साथ सिखाता चलूंगा। देखिए, लाइन के साथ साथ मैंने जो सितार वाला पार्ट था वो भी मैंने ऐड कर दिया। चलिए अब इसको आराम आराम से सीखते हैं। टोन और रिदम का जो है वो हम लास्ट में देखेंगे, पहले हम गाना सीख लेते हैं। चलिए, सबसे पहले अरे दौलत या शोहरत, अब इसके बाद दुआ, बी आ गया मिडिल ऑक्टेव, इसके बाद लोगे, अब तुम, तुम के लिए तीन नोटें इस तरीके से प्ले होगा तुम, ठीक है। और इसके बाद आता है वो सितार वाला पार्ट।
इस तरीके से। अगर आप लाइन के बाद ये पार्ट बजाना चाहते हैं तो सीख सकते हैं। क्या करना सिंपल है, B D E F और फिर E D। कैसे? इस तरीके से। म्यूजिक एक बार फिर से देखिए और फिर इसके बाद, ठीक है। तो एक बार सिंगल फिंगर से पूरी लाइन को कंटिन्यू देखिए और अच्छे समझ में आ जाएगा। अरे दौलत या शोहरत दुआ लोगे तुम, ठीक है, इस तरह से आपको प्ले करना है। और इसके बाद लाइन है या कोई महल नया लोगे तुम। वापस से टोन हम वही कर लेते हैं और ये लाइन भी स्टार्ट वहीं से होगी जो पहली लाइन स्टार्ट हुई थी एफ नोट से, हायर ऑक्टेव के। देखिए मेरे बजाने से ही आप समझ गए होंगे कि ये धुन आप पहले सीख चुके हैं, क्योंकि जो पहली लाइन थी वो सेम टू सेम यही थी, कुछ भी अंतर नहीं था। बस अंतर क्या था, जो हमने सितार वाली टोन बजाई थी वो हमने बजाई थी पहले यहाँ से, ठीक है। अब हम बजा रहे हैं सेकंड लाइन में, जब हम बजाएंगे तो यहाँ से। अंतर कुछ भी नहीं है, नोटेशन सेम है, बस हमने यहाँ से उठा के यहाँ बजा देनी है सेकंड वाली लाइन में, ठीक। गाने की लाइन तो सेम वैसे ही बजेगी, बस सितार वाला जो पार्ट है वो यहाँ से उठा के यहाँ बजा देना है, ठीक है। वापस से टोन चेंज कर लेते हैं। अब इसके बाद लाइन आती है यार मेरे तू बता दे मुझे। अब हम पहुंच जाएंगे हायर ऑक्टेव के ए नोट पर, इतना ऊपर पहुंच जाएंगे। जाहिर सी बात है बी प्राक ने गाया है और हायर ऑक्टेव बज जाए पॉसिबल ही नहीं है, और वो भी कहाँ, यहाँ ए नोट पर, बहुत ऊपर है। यही तो क्वालिटी इन सिंगर्स की। चलिए, तो यार मेरे, अब तू, इसके बाद बता दे, ठीक। अब मुझे, मुझे पे थोड़ा ध्यान देना, ए नोट से शुरू करेंगे, मुझे A F E D, इस तरीके से, ठीक है। फिर से सिंगल फिंगर से, ठीक। यही लाइन फिर से रिपीट होगी, ओ यार मेरे तू बता दे मुझे, बस ओ जुड़ जाएगा, मगर टेंशन नहीं लेना, ओ सिर्फ ए नोट ही प्ले करेंगे। ओ यार मेरे तू बता दे मुझे, सेम, कुछ भी अंतर नहीं है। ओ का हमने एक ए और एक्स्ट्रा ले लिया, ओ, बाकी सेम है। यार मेरे बता दे मुझे, सेम है।
ठीक है, तो लाइन को रिपीट कर देना है बस, ओ के लिए हम एक्स्ट्रा ए ले लेंगे बस। अब आती है गाने की मेन लाइन, और मेरी ज़िंदगी से जाने का क्या लोगे तुम। और ये लाइन भी स्टार्ट वहीं से होगी जहां से हमने पहली लाइन शुरू कर दी हायर ऑक्टेव के एफ नोट से। देखिए, और मेरी ज़िंदगी से जाने का क्या लोगे तुम, पहले मैं बजा के दिखा रहा हूँ। देखिए, ओ मेरी ज़िंदगी अब से जाने, यहाँ पर ध्यान दीजिए जाने, यहाँ पर जाने चेंज हो जाएगा। जब नेक्स्ट लाइन आएगी तो जाने अलग होगा, यहाँ पर अलग है। देखिए जाने, ऊपर जाएंगे एकदम से ए नोट पर, तो जाने का वापस डी पर आ जाएंगे, का, तो जाने का, यहाँ पर ध्यान रखना, ये स्टार्ट जब लाइन होती है तो यहाँ पर ये चेंज है, ठीक है। बाद में जो लाइन आएगी उसमें हम ए नोट प्ले नहीं करेंगे, इसलिए मैं अभी से आपको समझा रहा हूँ। तो इतना फिर से देखिए, ओ मेरी ज़िंदगी से जाने का, ठीक, क्लियर यहाँ तक। इसके बाद kya loge tum, बहुत सिंपल है, B D E F, kya loge tum, और मेरी ज़िंदगी से जाने का kya loge tum. एक बार सिंगल फिंगर से कंटिन्यू देखिए, ठीक है। अब इसके बाद लाइन फिर से रिपीट होती है, मेरी ज़िंदगी से जाने का kya loge tum. और जैसे कि मैंने बताया था यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है जो मैंने शुरू में आपको बताया। क्या है देखिए, पहले मैं प्ले करके दिखा रहा हूँ, मेरी ज़िंदगी से जाने का kya loge tum. अब देखिए हमने यहाँ पर ए नोट नहीं लिया, ठीक है। अब हमने जाने का क्या करा और का, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला चेंज था बस। तो लाइन आप सीख ही चुके हैं, एक बार फटाफट बता देता हूँ। मेरी जिंदगी से जाने का kya loge tum, ठीक। और ये लाइन एक बार फिर से रिपीट होगी, ठीक। अब इसके बाद लाइन है, ये चांद या तारे हवा लोगे तुम। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इस गाने में ये गाना प्ले करना बहुत सरल है। उसका रीज़न ये है कि यहाँ पर लाइनें जो हैं वो रिपीट हो रही हैं। लाइनों के बोल तो चेंज हैं मगर जो नोटेशन है वो बिल्कुल सेम है, बजेंगी बिल्कुल वैसे ही, ठीक है। तो बिल्कुल आप पहली लाइन जो हमने प्ले करी थी वैसे ही अब ये वाली लाइन भी हम प्ले करेंगे, ये चांद या तारे हवा लोगे। तो मुश्किल से हमने दो लाइनें सीखी होंगी अभी तक, क्योंकि सारी लाइनें रिपीट हो रही हैं, तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। देखिए मैं आपको प्ले करके दिखा रहा हूँ, आपके माइंड में एकदम क्लिक करेगा कि ये धुन आपने सुनी हुई है।
Same to same वही है ना जो हमने शुरू में सीखी थी। तो इसको मैं बार बार आपको सिखाऊं इसकी ज़रूरत ही नहीं है, आप ऑलरेडी सीख चुके हैं। फिर भी अगर कुछ दिक्कत होती है थोड़ी बहुत भी तो वो आपको स्क्रीन पर क्लियर हो जाएगी, क्योंकि नोटेशन आपको स्क्रीन पर दिखते जा रहे होंगे। अब इसके बाद जो लाइन है, या लिखने की मेरी कला लोगे तुम, जैसे कि मैंने पहले ही बताया आपको कि लाइन सब रिपीट हो रही है, ये भी रिपीट है। देखिए अब इसके बाद लाइन आती है, तो आप ये भी समझ गए होंगे कि ये भी रिपीट ही लाइन है। तो ये लाइन तो वही की वही है, इसके बोल भी वही हैं, ठीक है, बोल भी चेंज नहीं है। यार मेरे तू बता दे मुझे, वही चीज़ है। अब जो इसके बाद लाइन आएगी और मेरी ज़िंदगी से जाने का, ध्यान से देखिए मैं बजा के दिखा रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा। बस इतना ही, आधा ही, क्योंकि गाने में आधा ही प्ले हुआ है, मेरी ज़िंदगी से जाने का डी नोट तक ही। तो यहाँ पर आपको रिपीट तो करनी है मगर सिर्फ आधी लाइन। अब शुरू होता है इसके बाद अंतरा। तो अंतरे की जो पहली लाइन है वो है, अरे कुछ तो बोल मुंह तो खोल, प्यार भी ढूंढ के दे देंगे। तो पहले मैं आपको ये लाइन प्ले करके दिखा रहा हूँ, फिर आपको धीरे धीरे बताता हूँ। लाइन स्टार्ट होगी हायर ऑक्टेव के डी नोट से, यहाँ से इस लाइन को हम प्ले करेंगे। देखिए देखिए, अरे कुछ तो पे ध्यान रखिएगा, तो ठीक। अब बोल, फिर मुंह तो खोल, ये भी सेम ऐसे ही, मुंह तो खोल, ठीक है। अरे कुछ तो बोल मुंह तो खोल, सेम है, ठीक। इसके बाद प्यार भी, और इसके बाद सेम ऐसे ही ढूंढ के, तो प्यार भी और ढूंढ के दोनों सेम है। अब इसके बाद दे देंगे, DEFE, दे देंगे, ठीक है। एक बार सिंगल फिंगर से पूरी लाइन दिखा रहा हूं। अरे कुछ तो बोल मुंह तो खोल, प्यार भी ढूंढ के दे देंगे, सिंगल फिंगर से कंटिन्यू, देखिए, ठीक है, क्लियर। अब इसके बाद लाइन है, और क्या कर दें तुझको हम नया यार भी ढूंढ के दे देंगे। अब देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि लाइन रिपीट होती है, तो ये लाइन भी रिपीट है। देखिए मैं बजा रहा हूँ, आपकी समझ में आ जाएगा।
तो देखा आपने, सेम वही की वही लाइन हमें रिपीट कर देनी है। फिर भी मैं फटाफट आपको एक बार बता दे रहा हूँ। और क्या कर दें, तुझको हम नया यार भी ढूंढ के दे देंगे। ठीक है, तो सेम टू सेम वही लाइन थी। तो अंतरे की पहली लाइन को आपको अच्छे से सीख लेना है और जब दूसरी लाइन प्ले करेंगे तो सीखने की जरूरत ही नहीं है, उसी को आपको रिपीट कर देना है। और इसके बाद लाइन आती है और मुझको यूं जल्दी भुला दोगे तुम। तो आप मेरे कहने से ही समझ गए होंगे कि ये लाइन भी रिपीट लाइन है। देखिए वही लाइन है जो शुरू में हमने सीखी थी, सेम टू सेम वही चीज़ है ये। और इसके बाद भी वही सिलसिला चलेगा, जब गैरों से नजरें मिला लोगे तुम, ये भी वही है। और इसके बाद तो वही पूरा का पूरा रिपीट करना है शुरू वाला पार्ट, और मेरी ज़िंदगी से जाने का क्या लोगे तुम। अब बात कर लेते हैं टोन की और रिदम की। टोन जो है मैंने इसमें दो इस्तेमाल करी, एक हारमोनियम की और एक सितार की। हारमोनियम की कहाँ पर करनी है और सितार की कहाँ पर करनी है ये आपको पता ही चल गया होगा। और बात करें रिदम की, तो रिदम मैंने इसमें रखी है गरबा की, और इसमें स्पीड जो मैंने रखी है रिदम को बजाने के लिए वो मैंने रखी है 120। तो शुरू में जो मैंने रिदम के साथ बजाया था, अगर आपको पसंद आया तो टोन सेलेक्ट कीजिए, रिदम सेलेक्ट कीजिए और टेम्पो रखिए, यानी कि स्पीड रखिए 120 और शुरू हो जाइए।
मेरी जिंदगी से जाने का।